कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी मेहमान हैं महिला उद्यमी प्रीति राय। प्रीति जी बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद भारती जी।
प्रीति जी, uttarakhand एक महिला राज्य है। uttarakhand की स्थापना में महिलाओं ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है।
जी।
यहाँ की जो महिलाएँ हैं वो श्रमशील हैं, बहुत ही कर्मठ हैं और लगभग हर कार्य को बहुत ही दक्षता के साथ वो करती हैं। आप एक महिला उद्यमी हैं, आपने इस क्षेत्र में कदम रखे और आपने एक मुकाम हासिल किया है। आप क्या कहना चाहती हैं इस कार्यक्रम के माध्यम से कि महिलाओं में वो कौन से गुण हैं जो उनको सफल उद्यमी बनाते हैं?
सर, महिला होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है और पहाड़ की महिलाओं के लिए तो वैसे भी कहा जाता है कि पहाड़ की महिलाओं का जीवन ही पहाड़ जैसा होता है और उनमें हिम्मत भी पहाड़ जैसी होती है। तो इसलिए कोई भी समस्या आए तो किसी भी समस्या से वो घबराती नहीं है, हर समस्या का समाधान करके आगे बढ़ती रहती हैं। और अब पहले हमने, हम देखते थे कि हमारी पहाड़ की महिलाएँ अपना घर, खेती बाड़ी ये सब संभालती थी, लेकिन आजकल हमारी पहाड़ी महिलाएँ कारोबार में, उद्यमिता में भी काफ़ी आगे बढ़ रही हैं और इसमें बहुत बड़ा सहयोग हमारे सरकार का भी है, क्योंकि उन्होंने महिलाओं के लिए अलग-अलग योजनाएँ बनाई हैं, उनको अलग-अलग तरह से प्रोत्साहित कर रहे हैं। तो इसलिए हम देख रहे हैं कि आजकल हमारी पहाड़ की महिलाएँ, विशेषकर पहाड़ की महिलाएँ उद्यमिता में काफ़ी आगे बढ़ रही हैं।
जी, उनके अंदर कुछ नैसर्गिक गुण हैं ऐसे जो उनको आगे ले जाते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, प्राकृतिक गुण हमें प्रकृति से मिले हैं सर, ये जहाँ तक मुझे लगता है।
जी, अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपने शुरुआत की और आप एक सफल महिला उद्यमी कही जा सकती हैं। कैसे शुरुआत की और क्या-क्या चुनौतियाँ आपके सामने आई?
धन्यवाद। जी सर। सर, शुरुआत तो हमने इसे एक व्यवसाय की तरह नहीं, एक शौकिया हमने शुरू किया था, बट ये धीरे-धीरे हम लोगों को इतना प्रोत्साहन और इतनी सहयोग मिलने लगा कि ये हमारा जो एक आप कहें कि हॉबी जो था वो हमारे प्रोफेशन में, व्यवसाय में तब्दील होने लगा। और अब तो इतने साल करते करते हम लोग, आप कह सकते हैं, जैसे अभी आपने कहा कि सफल उद्यमी, तो खुशी होती है ये सुनकर कि आप हमें सफल उद्यमी का एक ओहदा दे रहे हैं और हमें यहाँ पे बुला रहे हैं ताकि हम और दूसरी महिलाओं को प्रेरणा दे सकें।
तो वो क्या कार्य था जो आपने आरंभ किया और प्रेरणा क्या थी उसके पीछे?
जी जी बिल्कुल सर। जैसे हम लोग का हम मुख्य व्यवसाय मोमबत्तियाँ हैं। आप देखते हैं कि नैनीताल में भी बहुत मोमबत्तियों का कारोबार होता है, अलग-अलग तरह की खुशबूदार, अलग-अलग डिज़ाइन की मोमबत्तियाँ हमें मिलती हैं। तो जब भी हम नैनीताल घूमने जाते थे या दिल्ली से कोई हमारे लिए गिफ्ट लाता था तो वहाँ पे हम लोगों के लिए कैंडल्स, मोमबत्तियाँ लाई जाती थीं। तो उन्हीं मोमबत्तियों को देख देख कर बड़ी जिज्ञासा होती थी मेरी बहन को या मुझे। तो फिर इस तरह से धीरे-धीरे हम लोगों ने उस पर रिसर्च करना शुरू किया। घर में वो मोमबत्तियाँ दोबारा से मेल्ट करके दोबारा से बनानी शुरू की। तो जब हम घर में उनको इस्तेमाल करते थे, हमारे मित्र या कोई हमारे रिश्तेदार आते थे, वो देखते थे तो हमसे पूछते थे, ये आपने कहाँ से ली, ये मोमबत्ती, ये बहुत डिफरेंट है या अच्छी लग रही है। हम उन्हें जब बताते थे कि ये हमने खुद घर में बनाई है तो उन्हें यकीन नहीं होता था। फिर इस तरह से जैसे जैसे हमें अपने आसपास से प्रोत्साहन मिलने लगा तो इस काम को हम थोड़ा सा और प्रोफेशनल तरीके से और अच्छे से व्यावसायिक तौर से हम इसको निखारने लगे सर।
तो इसमें किसी संस्था का सहयोग रहा या किसी सरकारी विभाग का?
जी बिल्कुल सर, कहते हैं ना कि जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। इस दौरान हम इस प्रोसेस में गुजर ही रहे थे कि हम अपने घर में अलग अलग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। तो हम लोगों ने देहरादून न्यूज़पेपर में देखा कि एक वन डे वर्कशॉप था, कैंडल मेकिंग वर्कशॉप, और ये डॉक्टर किरण पंत हैं, मेरे ख्याल से पंत यूनिवर्सिटी से, उन्होंने एक वन डे वर्कशॉप ली थी कैंडल मेकिंग में। तो मेरी बहन ने वो वर्कशॉप ज्वाइन की, उसके बाद उनको बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल मतलब एक्सपीरियंस करने को मिला कि किस तरह से हम इस व्यवसाय को और अच्छे तरीके से बाज़ार में उतार सकते हैं।
तो मार्केटिंग में कोई समस्या आई?
सर, कोई भी काम शुरू करने में समस्या तो आती है, बट धीरे धीरे अगर आप उस कार्य को करते जाते हैं तो आपको अलग अलग लोगों से मिलकर उसका समाधान करके उसमें आपको मतलब आपका काम निखरता चला जाता है सर।
जी, अब बात करते हैं कि आज के दौर में जब हम अंतर्राष्ट्रीय मोटे अनाजों का वर्ष मना रहे हैं, हम देख रहे हैं कि इसका एक अलग ही रुझान है पूरी दुनिया में और पूरे भारतवर्ष में हमारे जो उत्पाद हैं उनको सराहा जा रहा है।
जी बिल्कुल। जी।
प्रधानमंत्री जी की जो अपील है उस पर काफ़ी लोग ध्यान दे रहे हैं।
जी।
अभी हमने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन आयोजित किया, उससे पहले जो बैठकें हुई उनमें भी हमने जो मोटे अनाजों से तैयार हमारे भोज्य पदार्थ थे वो उनको खिलाए।
जी बिल्कुल। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा अवसर हमारे पास है कि मोटे अनाजों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष मनाया जा रहा है, तो हम uttarakhand के ऐसे प्रोडक्ट्स को दुनिया के सामने लाएं और उसमें महिलाओं की क्या भूमिका आप देखती हैं?
जी। जी जी। जी बिल्कुल सर, अ, हम देख रहे हैं कि आजकल हमारे मडुए के बिस्किट बाहर दूसरे देशों में बहुत पसंद किए जाते हैं। जैसे हम लोग देखते हैं कि बाहर देशों में ग्लूटन फ्री प्रोडक्ट्स का बहुत मांग होता है, कई लोगों को बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, वो लोग ग्लूटन फ्री अनाज ही पसंद करते हैं। तो उस तरह से उसमें हमारे जो पहाड़ी मोटे अनाज होते हैं वो बहुत सहयोग देते हैं इस तरह की समस्याओं में। और इसी तरह से जैसे कि हमने शुरुआत में ही कहा था कि हमारी पहाड़ी महिलाएं बहुत जुझारू होती हैं और कहीं ना कहीं से किसी न किसी उसका समाधान निकाल ही लेती हैं। तो प्रकृति ने जो हमें प्राकृतिक रूप से ये मोटे अनाज दिए हैं उसको हम अब व्यावसायिक तौर पर और अच्छे तरीके से बाज़ार में निकाल रहे हैं।
वैल्यू एडिशन करके।
बिल्कुल बिल्कुल सर, और सरकार इतना सहयोग कर रही है, इतना इसको प्रमोट कर रही है। अभी जी ट्वेंटी में भी जैसे हमने देखा, मतलब ऑलमोस्ट एट्टी नाइन्टी परसेंट जो था वो सब मिलेट मोटे अनाज पे ही आधारित था, जहाँ तक हम लोग पढ़ने सुनने में आया।
तो सर ये तो है कि मोटे अनाज का अभी बहुत अच्छा व्यवसाय बाज़ार उपलब्ध है।
जी, और ये फलेगा फूलेगा आने वाले दौर में।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल सर।
इसी तरह से जो हस्तशिल्प है, uttarakhand में बहुत सारी ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ चार धाम यात्रा होती है और पर्यटक और तीर्थयात्री बड़ी संख्या में यहाँ पर आते हैं।
जी।
तो यदि ऐसे उत्पाद हम तैयार करें हैंडीक्राफ्ट के, जो लोग यहाँ से एक यादगार के तौर पर ले जा सकें, तो इसमें uttarakhand की महिलाएँ बड़ी भूमिका निभा सकती हैं।
जी, जी, जी। जी, बिल्कुल। बहुत बड़ी भूमिका निभा सकती हैं सर। अभी तो हम ये देख रहे हैं कि जो हमारे बड़े-बड़े चार धाम हैं, वहाँ पे जो फूल चढ़ाए जाते हैं, उन फूलों का भी बहुत अच्छा सदुपयोग किया जा रहा है। उनसे अगरबत्ती और इस तरह से धूप वगैरह बनाई जा रही हैं। तो कई अलग-अलग नए-नए चीज़ें हम लोगों को सीखने को मिल रही हैं सर।
जी, तो आप जो महिलाएँ इस क्षेत्र में आगे आना चाहती हैं, क्योंकि आप एक प्रेरणा स्रोत हैं, उनसे क्या कहना चाहेंगे कि किस तरह से वो शुरुआत करें?
बस सर मैं यही कहना चाहती हूँ कि आपकी अपनी जो इच्छा शक्ति है, जो भी आप करना चाहते हैं, पहले तो आप ये देखिए कि आपका रुझान किस तरफ है। एक होता है कि आपकी आवश्यकता क्या है और दूसरा ये है कि आपकी रुझान क्या है। अगर आपका किसी चीज़ में रुझान है, जैसे आपने कहा कला में या कोई भी हस्तशिल्प में, अगर उसमें रुझान है तो आप उसमें थोड़ी बहुत जो भी ज़रूरी है प्रशिक्षण, हाँ जी, बिल्कुल, जो भी ज़रूरी प्रशिक्षण है वो लीजिए।
प्रशिक्षण, ट्रेनिंग।
फिर धीरे-धीरे उस काम को आगे बढ़ाते रहिए। आप देखिए कि उसको हम कहाँ पे उसको प्रदर्शनी लगा सकते हैं या कहाँ पे हमें सरकार के द्वारा इस क्षेत्र में मदद मिल सकती है। तो आजकल तो सोशल मीडिया भी काफ़ी एक्टिव हो गया है। आप सोशल मीडिया के थ्रू भी अपने सामान का, अपने आर्ट का अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं, आपको अच्छा बाज़ार उपलब्ध हो सकता है।
जी, तो जो महिलाएँ पढ़ी लिखी हैं उनके लिए तो व्यापक क्षेत्र है ही, लेकिन जो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है वो भी, क्योंकि कला ऐसा क्षेत्र है जिसमें कि कला का ही प्रदर्शन करना है, आपके हाथ में जो कौशल है उसको प्रदर्शित करना है, तो ऐसा नहीं है कि कुछ खास लोगों के लिए ये क्षेत्र है, कोई भी इसमें आगे आ सकता है।
जी, जी। जी। जी, जी। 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 बिल्कुल सर, हम देखते हैं हमारे पहाड़ से नून, हम लोग कितने इस बात को हम कितना मामूली लेते थे जो हम लोगों के पहाड़ी नमक होते हैं, लेकिन आज वही उस पहाड़ी नमक से हमारी महिलाएँ देश विदेश में प्रसिद्ध हो रही हैं। उनके जो उत्पाद हैं पहाड़ी नमक, अलग-अलग तरह के नमक, वो विदेशों में भी जा रहे हैं, वो एक्सपोर्ट कर रही हैं, तो कितनी बड़ी बात है सर। ये ज़रूरी है कि आपको थोड़ी बहुत तकनीकी शिक्षा होनी ज़रूरी है। वैसे भी हमारी सरकार कहती है कि डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडिया, तो आप सबसे पहले तो आप शिक्षा में ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी वजह से आप शिक्षा नहीं भी कर ग्रहण कर पाए हैं, तो आपको थोड़ी बहुत तकनीकी ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है सर।
जी, तो अंत में क्या कहना चाहेंगी महिलाओं से जो इस समय इस कार्यक्रम को सुन रही हैं कि वो आत्मनिर्भर हो सकती हैं, उद्यमिता के क्षेत्र में आगे बढ़ सकती हैं और जो वो चाहती हैं अपने सपनों को पूरा कर सकती हैं?
बिल्कुल सर। सर अगर जैसे आपको कुछ करना है और अगर आपको कुछ अ, कहीं से सहयोग चाहिए तो मैं चाहती हूँ कि जैसे गाँव में कोई महिला है, वो अपने आसपास जो भी सरपंच हैं या जो भी कोई, जैसे काफ़ी सारे हमारे अलग-अलग गाँव में आंगनबाड़ी की महिलाएँ होती हैं या ब्लॉक में अलग अलग अधिकारी होते हैं तो उनसे मदद ले सकते हैं, सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी ले सकते हैं।
ज ब्लॉक में अधिकारी होते हैं।
ये जानकारी ले सकते हैं कि उनको कहाँ से इसमें प्रशिक्षण मिल सकता है या क्या सरकार के द्वारा मदद मिल सकती है।
जी, स्वयं समूह।
स्वयं सहायता समूह के द्वारा भी वो लोग इस तरह से अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं। जी।
तो जिस तरह से आपने सफलता हासिल की है, निश्चित तौर पर महिलाओं के लिए आप प्रेरणा के स्रोत हैं। आज इस कार्यक्रम में हमारे बीच आई, आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।